Hello to all my lovely viewers, मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं YET your English tutor. Advance structures की सीरीज़ में एक नई एडवांस स्ट्रक्चर को आज हम देखने वाले हैं। दो सेंटेंसेस आपकी स्क्रीन पे अभी आएंगे। I painted my house with a view to selling it. He is going to New York with a view to studying software engineering. आज की जो एडवांस स्ट्रक्चर है वो है with a view to. देखिए, ये स्ट्रक्चर्स रेगुलर ग्रामर में कवर नहीं हो पाती हैं, आपको अलग से लेनी चाहिए क्योंकि ये स्ट्रक्चर्स इंपॉर्टेंट है और बार बार इन स्ट्रक्चर्स पे हर एग्जाम के अंदर सवाल पूछे जाते हैं। with a view to, अब क्या होता है ये, चलिए अपने रेगुलर अंदाज में समझेंगे with a view to का मीनिंग। इस पिक्चर को देखिए क्या हो रहा है इसमें, एक पर्सन कहीं पे निशाना लगा रहा है, a target, you see a target in this picture. उसी तरह से अब इस पिक्चर को देखेंगे तो यहाँ भी एक टारगेट को अपने देखने की कोशिश कर रहे हैं। इस पिक्चर को देखेंगे तो आपको टारगेट दिखेगा, इसको बोलते हैं बुल्स आई, बुल्स आई टारगेट। तो विद अ व्यू जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ ना इन दोनों सेंटेंसेस के अंदर, आप जब भी अपने किसी टारगेट, किसी एम, किसी मकसद की बात करते हो ना, तब आप यूज़ करते हैं स्ट्रक्चर को with a view to. अब देखिए इसमें ध्यान देने वाली चीज़ ये है, with a view to के बाद जनरली आप टू के बाद है ना वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, लेकिन with a view to के बाद आप वर्ब की आईएनजी फॉर्म को यूज़ करते हैं जिसको बोलते हैं gerund. इसके पीछे का रीज़न बता देता हूँ आपको। यहाँ पे जो टू आप देख रहे हैं that is not the part of infinitive, it is an preposition. Prepositions के बाद आपको gerund या नाउन्स को यूज़ करना होता है। तो विद अ व्यू का मतलब इस मकसद से। स्ट्रक्चर ये कैसे बनी देखिए, पहले इसका मीनिंग देख लेते हैं। I painted my house with the view to selling it, मैंने अपना घर पेंट किया इसे बेचने के मकसद से। अब देखते हैं ये स्ट्रक्चर कैसे बनी। देखिए, what you do, did और will do, कुछ भी जो काम आप करें, जैसे आपने आई पेंटेड my house, मैंने अपना घर पेंट किया, साथ में with a view to ये स्ट्रक्चर आएगी। उसके बाद आएगी वर्ब की आईएनजी फॉर्म जिसको gerund बोलते हैं, और लास्ट में आएगा ऑब्जेक्ट। जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्ट था it, house के लिए हमने सेल करने के लिए हाउस को जो हमने सारा काम किया। अब इसी स्ट्रक्चर के साथ इस दूसरे वाले सेंटेंस का मीनिंग हम निकालते हैं। He is going to New York, तो वो न्यूयॉर्क जा रहा है। अब देखो ये काम होने वाला है फ्यूचर में या ये काम चल रहा है प्रेजेंट के अंदर, तो ज़रूरी नहीं है पास्ट में ही जो है सेंटेंस को जो है स्ट्रक्चर को आप यूज़ करें। तो कह रहा है वो जा रहा है New York with a view to, किस मकसद से, स्टडिंग, पढ़ने के लिए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को। तो वो न्यूयॉर्क जा रहा है पढ़ने के मकसद से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को। देखिए अब इसी तरह से आपने दो सेंटेंसेस का मीनिंग मेरे साथ देखा। अब तीन सेंटेंसेस आप खुद आप बना करके देखो हिंदी से इंग्लिश के अंदर। प्रिया दिल्ली किताबें खरीदने जाने वाली है। आपको सबसे पहले देखना क्या है, प्रिया क्या करने वाली है, प्रिया दिल्ली जाने वाली है। तो Priya is going to Delhi या Priya will go to Delhi, दोनों में से कोई भी चीज़ आप लिख सकते हो। उसके बाद क्या लिखोगे आप, with a view to, आपको लिखना ही है स्ट्रक्चर को। और with a view to के बाद मकसद क्या है, किताबें खरीदना। अब खरीदने के लिए आप लिखते हैं बाय, तो बाय की जगह आप लिखेंगे बाइंग, क्योंकि विद अ व्यू के बाद आप लिखते हैं बाइंग और लास्ट में आपका ऑब्जेक्ट आएगा बुक्स। तो Priya will go to Delhi with a view to buying books.
एक और सेंटेंस देखते हैं, केजरीवाल जी ने पॉल्यूशन को कम करने के लिए डीजल इंजन्स को बैन कर दिया। फिर से एक टारगेट आया आपके पास, मकसद आया, विद ए व्यू को आप यूज़ करेंगे। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है ताकि आप इसको जो समझ पाएँ, खुद भी बना पाएँ। तो कह रहा है केजरीवाल ने पोल्यूशन को कम करने के लिए डीजल इंजन्स को बैन कर दिया। तो सबसे पहला काम क्या किया केजरीवाल ने? Kejriwal ji ban diesel engines. तो mister Kejriwal ban diesel engines. अब यहाँ पे आपका मकसद आ जाएगा with a view to. अच्छा, with a view to क्या थी उनकी व्यू? Reduce the pollution. अब रिड्यूस की जगह आपने लिखेंगे रिड्यूसिंग, क्योंकि with a view के बाद gerund आता है, रिड्यूसिंग the pollution. एक और सेंटेंस बना करके देखें इसी तरह से, हम सब बुक्स को कुछ नया सीखने के लिए पढ़ते हैं। तो हम सब कुछ नया सीखने के लिए बुक्स को पढ़ते हैं, नया सीखना हमारा टारगेट है और बुक्स को पढ़ने वाला हम काम करते हैं। तो हम बुक्स को पढ़ते हैं। सबसे पहले मैं लिखूंगा we read books with a view to, हमारे मकसद क्या है, with a view to क्या है, नया कुछ सीखना, learning something new, learn something new नहीं, लर्निंग न्यू थिंग्स या लर्निंग समथिंग न्यू, दोनों में से आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो देखिए कितने आसान तरीके से इस स्ट्रक्चर को आप खुद भी यूज़ कर सकते हैं अपनी राइटिंग के अंदर, और जहाँ भी एग्जाम के अंदर इनकाउंटर हो वहाँ आप इसका मीनिंग जो है देखते ही समझ जाएंगे। एक स्ट्रक्चर को खुद भी आप बना करके देखें अपने हिसाब से, अपने दिमाग के हिसाब से। कमेंट बॉक्स के अंदर पोस्ट करें। I will personally check out those structures, किसने अच्छा लिखा है, किसने बुरा लिखा है या सही लिखा है। मैं ट्राई करूँगा उनको सही करने की। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक they करके मुझे बताएं। ऐसी कूल वीडियोस बनाने का अप्रिसिएशन मुझे मिलता रहता है आपके लाइक से। और भी ऐसी वीडियोस हैं, you can check it out on the channel. तब तक के लिए दे इजाज़त, साइनिंग आउट।